Hello dosto, aaj ke is video में मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp पर कैसे लॉक लगाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अभी हम whatsapp को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद देख सकते हो अभी हमारे whatsapp में लॉक नहीं लगा हुआ है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको whatsapp पर लॉक लगाकर आपको दिखाऊंगा कि कैसे लॉक को लगाया जाता है whatsapp पर। तो whatsapp पर लॉक लगाने के लिए सबसे पहले आपको whatsapp ओपन कर लेना है। whatsapp ओपन करने के बाद आप तो आपको ऊपर में राइट साइड में थ्री डॉट का एक ऑप्शन दिखेगा, तो आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेटिंग्स, तो आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा प्राइवेसी, तो आपको प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। प्राइवेसी पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा fingerprint लॉक, तो आपको fingerprint लॉक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा अनलॉक विथ fingerprint. तो दोस्तों आपको इसे इनेबल कर देना है। तो इनेबल करने के लिए आपको इस परमिशन को ऑन कर देना है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा प्लीज़ वेरीफाई your finger, तो यहाँ पर आपको अपना fingerprint यहाँ पे लगा देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे fingerprint के सेंसर पे यहाँ पे टच कर देता हूँ। तो आपको भी टच कर देना है। अब जैसे ही टच कीजिएगा तो fingerprint लगाने के बाद यहाँ पर देख सकते हो अनलॉक विथ fingerprint यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि आप अपने whatsapp में कितने देर लॉक लगाना चाहते हैं। जब भी आप अपने whatsapp से बाहर आइएगा यानी अपने whatsapp को बंद करिएगा तब आप कितने देर अपने whatsapp में लॉक लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, देख सकते हो। तो पहला जो कि ऑप्शन है इमीडिएटली, एक मिनट, तीस मिनट। तो आपको कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आपको इमीडिएटली वाले ऑप्शन पे यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इमीडिएटली सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों जब भी आप अपने whatsapp से बाहर आइएगा तो आपके whatsapp पर तुरंत ही लॉक लग जाएगा। तो दोस्तों मैं यहाँ से whatsapp से बाहर आ जाता हूँ। बाहर आने के बाद मैं यहाँ पे whatsapp ओपन कर लेता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पे whatsapp ओपन कर दिया तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे तुरंत में ही whatsapp में लॉक लग चुका है। तो आपको लॉक को ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको whatsapp को ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको fingerprint यहाँ पे लगा देना है। यहाँ पे आपको fingerprint का सेंसर दिखेगा तो यहाँ पर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद आपका whatsapp यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों हमारे whatsapp पर लॉक लग चुका है। तो आप इस तरीके से अपने whatsapp में लॉक लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।